हेलो फ्रेंड, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आपके अपने चैनल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ करवा चौथ की पूजा के बाद चौकी हमें कब उठानी होती है, करवे का हमें क्या करना होता है, करवे के ऊपर जो मिठाई या पूड़ियाँ रखी होती हैं उसका क्या करना होता है, किसको देनी होती है, बची हुई पूजा सामग्री का हमें क्या करना होता है, करवों का क्या करना होता है और जो गौरी माता हम पूजा के लिए बनाते हैं उनका क्या करना होता है, कैलेंडर का क्या करना होता है, सब चीज़ों के बारे में आज हम आपको डिटेल में बताने वाले हैं। बहुत सारे लोगों के यही सवाल होते हैं कि गौरी माता का क्या करें, करवों का क्या करें, बाकी के बचे हुए सामान का क्या करें, करवे के ऊपर जो मिठाई रखी है उसका क्या करें। तो आज हम डिटेल में सब कुछ आपको बताने वाले हैं कि आपको करवा चौथ की पूजा के बाद इन सारे सामान का, बचे हुए सामान का, पूजा सामग्री का क्या करना है। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले तो हम बताते हैं आपको जो करवा चौथ की जो चौकी लगाते हैं हम, कोई भी पूजा पाठ की जो चौकी लगाते हैं उसको हमें तुरंत नहीं हटाना होता, उसको अगले दिन हटाना होता है। अगला दिन देखा जाता है कौन सा दिन है। अगर दिन सही होता है तो हम जो है उसी दिन उठा सकते हैं अगले दिन, और नहीं तो फिर हम एक दिन छोड़ के उससे अगले दिन भी उठा सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर हमने नौवीं माता बिठाई थी नवरात्रों में, तो माता को नौवां दिन था, नौवें दिन हमें नहीं बिठाना चाहिए, दसवें दिन बिठा सकते हैं। अब मान लीजिए जैसे दिवाली की हम पूजा करते हैं तो दिवाली पे हम मावस वाले दिन दिवाली की पूजा करते हैं, अगले दिन परवा होती है तो परवा को चौकी नहीं हटाई जाती, तो हम जो है उससे अगले दिन दौज वाले दिन सुबह सुबह चौकी हटाते हैं। तो वैसे ही जो है चौथ वाले दिन चौकी नहीं हटाई जाती, माता की चौकी लगा सकते हैं लेकिन हटाना नहीं चाहिए। तो फ्रेंड्स देखिए, करवा चौथ की पूजा के बाद हमें तुरंत ही चौकी नहीं हटानी, सुबह हटानी होती है। सुबह नहा धो के आप जो भी आपकी जो रूटीन है रोज़ का उस हिसाब से आप उठिए, पूजा पाठ करिए, नहा धो के उसके बाद अपनी चौकी हटा सकते हैं। चौकी में आपको गौरी माता होती है मिट्टी की, बहुत सारे लोग गौरी माता बनाते हैं, उनका आपको क्या करना है। देखिए गौरी माता जो आपने बनाई है उनको आप जो है सुबह सुबह नहा धो के आपको हाथ लगाना है चौकी को, उससे पहले नहीं। तो गौरी माता को आप उठा के सबसे पहले तो है किसी भी गमले में, अपने घर का कोई भी गमला हो, कोई भी पौधा लगा हो किसी भी चीज़ का, आप उसमें बिठा सकते हैं। उससे क्या होगा, आप रोज़मर्रा में उसमें जल डालेंगे तो वो अपने आप ही मिट्टी में मतलब गल जाएंगी, उसी पौधे में मिल जाएंगी, पता नहीं चलेगा आपको कि अपने गौरी माता को यहाँ स्थापित किया था। तो आप अपनी गौरी माता को जो है मिट्टी के पौधे में बिठा सकते हैं वहीं पे, और उनके ऊपर डेली पानी डालिए, वो अपने आप गल जाएंगी। तो आपको गौरी माता को तो यही करना है और कुछ नहीं करना, कहीं पे भी विसर्जन करके नहीं आना उनका, अपने घर के पौधों में ही उनको रख देना है। तो और फ्रेंड्स बस तुलसी के पौधे में नहीं रखना, बाकी आप किसी भी पौधे में रख सकते हैं। बाकी की जो पूजा सामग्री होती है जैसे कि फूल हुए, रोली हुई, रोली वगैरह तो हम दूसरी पूजा में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसको मंदिर में भी रख सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं। और फ्रेंड्स देखिए, जो हमारे फूल वगैरह होते हैं, उनको आप अगर किसी भी पौधे में गड्ढा बाँध, गड्ढा करके डाल दोगे या फिर पौधों में ऐसे ही डाल दोगे फूलों को तो कोई नुकसान नहीं, खाद बन जाते हैं या उसके पौधे उगाते हैं। तो कोई खाली अगर आपके पास गमला पड़ा है तो आप उसमें भी फूल वगैरह तोड़ के अच्छे से डाल सकते हो। बाकी आपके चावल वगैरह हैं, वो आप छत पे जो है किसी पक्षी को दे के आ सकते हैं। जैसे कोई पक्षी वगैरह हो, बहुत सारे पक्षी वगैरह उड़ रहे होते हैं, कबूतर वगैरह होते हैं, कौवे होते हैं, वो चावल के दाने वगैरह खा लेते हैं आराम से। तो आप चावलों को जो है अक्षर जो है छत पे डाल के आ सकते हो। और फ्रेंड्स रही बात करवों की, तो करवे का देखिए मैं आपको बताती हूँ, करवा हमें कभी भी विसर्जन नहीं करना चाहिए करवा चौथ का खासकर। हमारी जो नवरात्रों की पूजा होती है, दिवाली की पूजा होती है, उसमें हम मिट्टी के करवे अगर रखते हैं तो उनका हम विसर्जन कर सकते हैं, लेकिन करवा चौथ के जो करवा होता है उसका विसर्जन नहीं किया जाता, उनको हम घर में ही रख सकते हैं। तो देखिए अगर आपने करवा चौथ की पूजा की है, रात को अर्घ दिया है, अब आप करवे का क्या करेंगे, तो करवे को आपको जो है छत पे ही छोड़ देना है, एक दो दिन तक उसे ऐसे ही रखे देना है। अगर आपको पता है कि आपके घर में बच्चे हैं, इसे तोड़ देंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ऐसा नहीं है कि वो टूट गया तो बहुत बड़ा अपशगुन हो जाएगा, ऐसा नहीं है। बच्चे हैं, खेल रहे हैं, तोड़ भी देंगे तो कोई नुकसान नहीं है, आप उसको वहीं रख दीजिए। और उसके बाद आप थोड़ा सा जब पुराना हो जाए तो आप क्या करें, उसमें कोई भी गमला लगा सकते हैं, कोई भी फूल का पौधा वगैरह लगा सकते हैं, तुलसी भी लगा सकते हैं छोटी सी, तो आप इस तरीके से उसको इस्तेमाल कर सकते हैं करवे को। बाकी ढक्कन वगैरह हैं वो आप वहीं छोड़ दीजिए, दिया वहीं छोड़ दीजिए छत पे ही, वो ऐसे ही मतलब अपने आप पौधे वगैरह के पास कोई दिक्कत नहीं है इसमें। उसका विसर्जन अगर आप करना चाहते हैं तो देखो कर सकते हैं। बाकी अपने अपने घर की अलग अलग परंपराएं होती हैं, बहुत सारे लोग विसर्जन करते हैं, लेकिन हम लोग जो है शुरू से अभी तक मैंने कभी भी अपने जो है करवे का विसर्जन नहीं किया है, किसी भी चीज़ का, पूजा सामग्री का, किसी भी चीज़ का। मैं जो हूँ बस ऐसे ही घर में ही कर देती हूँ। अपनी खास कर करवा चौथ की कोई भी पूजा सामग्री जो बचती है मैं उसका विसर्जन नहीं करती हूँ, ना मैं गड्ढे में दबाती हूँ, मैं पौधों में ही सब चीज़ डाल देती हूँ। और जो है चावल वगैरह होते हैं उनको जो है कौवे वगैरह को खिला देती हूँ, जैसे कि कौवे हो गए, कबूतर हो गए, चिड़िया हो गई, सब खा लेते हैं। बाकी बायने का सामान और सुहाग का सामान तो आपको अपनी सासू माँ को देना होता है, जो आप भोग में माता रानी को लगाते हैं, गौरी माता को, करवा माता को जो लगाते हैं, ये सारा सामान ही माता को चढ़ाया जाता है और भोग लगाया जाता है। उसके बाद ही जो है हम अपनी सासू माँ को देते हैं। तो ये सामान तो आप उसी दिन जो है करवा चौथ वाले दिन ही शाम को जो है सूरज को अर्घ देने से पहले या अर्घ देने के बाद जो है आप ये सारा सामान अपनी सासू माँ को दे दीजिए, जेठानी को, जो भी आपके जिसको भी देते हैं आप उनको दे सकते हैं आराम से। उसके बाद आपको क्या करना है, जो करवे के ऊपर जो पूड़ियाँ होती हैं, सबसे ज़्यादा सवाल ये आता है जो हमने करवे के ऊपर पूड़ी और मीठे पुए रखे हैं उसका क्या करें, या फिर बहुत सारे लोग मिठाई रखते हैं उसका क्या करें। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप किसी के साथ पूजा कर रहे हैं तो आपका अकेला ही करवा होगा, उसी के ऊपर आपकी पूड़ियाँ वगैरह रखी होंगी और मीठे पुए वगैरह जो जो भी आप बनाते हैं मिठाई वगैरह रखते हैं उन पर करवे पे, वो आपको खुद नहीं खाना है। अपने करवे का जो है सामान रखा हुआ आपको खुद नहीं खाना है, वो आपके अपने परिवार में जैसे कि अपने बच्चों को, या फिर अपने हस्बैंड को दे सकते हैं, लेकिन आपको खुद अपने करवे का नहीं खाना है। और जो आपके साथ वाली पूजा कर रही हैं वो खुद कुछ भी अपने घर में दे, किसी को भी दे, वो उनकी है। आप अपना अपना करवा मतलब अपने करवे की जो पूड़ियाँ वगैरह खुद ना खाएँ। और अगर मान लीजिए अगर आप दो करवे रखते हैं और अकेले पूजा करते हैं, एक माता गौरी का करवा रख रहे हैं और एक अपना रख रहे हैं, और माता गौरी वाले के करवे के ऊपर भी आपने मीठे पुए और जो है पूड़ियाँ रखी हैं या फिर मिठाई रखी है या कुछ और भी रखते हैं, तो वो रखा है आपने, उनके ऊपर ढक्कन के ऊपर जो रखते हैं हम पूड़ी या मीठे पुए, दो पूड़ी या पुए वगैरह रखते हैं, तो उसको आप खुद खा सकते हैं। जो माता पार्वती के करवे पे ऊपर रखा होता है उसको आप खुद खा सकते हैं लेके। जैसे कि मैंने अभी इस पिक्चर में आप देख रहे होंगे, मैंने दो करवे लगाए हैं, दोनों पे दो दो पूड़ी और जो है मिठाई रखी है। तो माता पार्वती का जो ऊपर होगा पूड़ी वो मैं खुद खा सकती हूँ प्रसाद के तौर पे, प्रसाद समझ के। चाहे तो आप अपने घर में बच्चों को भी खिला सकते हैं उसको, क्योंकि माता गौरी का प्रसाद है वो। और जो हमारा करवा होता है उसके ऊपर हमने रखा है, जैसे कि मिट्टी वाले के ऊपर जो हमने रखी है पूड़ी और मिठाई, उसको हमें खुद नहीं खाना है, वो अपने घर में फैमिली में आप किसी को भी खिला सकते हैं, अपने हस्बैंड को भी खिला सकते हैं, अपने बच्चों को भी। तो ये भी आपकी जो है बात क्लियर हो गई कि जो करवे के ऊपर मिठाई या पुए रखे होते हैं उसका क्या करें हम। आप कुछ भी रखें, आप माता गौरी का खा सकते हैं, लेकिन अपने करवे के ऊपर रखा हुआ कुछ भी नहीं खा सकते। बायना वगैरह में से आप कुछ नहीं खा सकते, कुछ नहीं ले सकते, वो आपको अपनी सास को, अपने मान को ही देना होता है। और बाकी की जितनी भी पूजा सामग्री बची हुई होती है, जैसे कि धूप बत्ती है या कुछ और है, रोली वगैरह है, तो आप वो अगले दिन मतलब किसी भी पूजा में इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपकी रोली बच गई या फिर आपका कलावा बच गया, कुछ भी बच गया तो आपको उसको इस्तेमाल नहीं करना, दोबारा आप इस्तेमाल कर सकते हैं। धूप बत्ती वगैरह को आप दोबारा किसी और दूसरी पूजा में इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी आप बाकी सामान उतना ही लीजिए, जैसे कि मिठाई है, प्रसाद है, वो आप उतना ही लीजिए जो आप उस टाइम पे इस्तेमाल कर सकते हैं, उसको उसे नहीं झूठा रखा जाता, जैसे कि जो हम प्रसाद लेते हैं। बाकी वो जो चौकी के ऊपर जो कपड़ा रखा होता है लाल रंग का हम लगाते हैं, उसको हम दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं। प्लेट को हम दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं, दिए को दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं। जो मिट्टी का दिया होता है उसको नहीं करते दोबारा इस्तेमाल। बाकी जो पीतल वगैरह का दिया लेते हैं उसको भी दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं, छलनी को भी कर सकते हैं दोबारा इस्तेमाल। बस कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको दोबारा इस्तेमाल नहीं कर सकते, जैसे कि मिट्टी का करवा, माता गौरी, कुछ चीज़ें होती हैं ऐसी जो दोबारा इस्तेमाल नहीं करते। बाकी का आप कुछ भी सामान दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो इतनी ही। I hope कि आपको समझ में आया होगा अच्छे से। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। और जो माता गौरी के लिए आप अलग से सामान लाते हैं, जो माता गौरी का मेकअप के लिए, श्रृंगार के लिए अलग से भी हम बिंदी महावर वगैरह लेते हैं, वो आप उसको खुद यूज कर सकते हैं। आपने जो दिन में माता गौरी को श्रृंगार किया है उसको आप खुद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको समझ में आया होगा कि आपको चौकी कब हटानी है। चौकी आपको करवा चौथ की पूजा के बाद अगले दिन ही हटानी होती है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसी अच्छी सी एक और वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय माता दी।